हेलो प्रेंट्स वेल्कम बेक टो माई चैनल प्रेंट्स आज की इस वीडियो में आप देखेंगे क्रोश स्टीच इंब्रोइडरी का एक बहुत ही खुबसूरत बोर्डर पैटर्न जिसे आप बहुत आसानी से बना सकते हैं अगर आप बेगिनर से हैं अगर आपको क्रोश स् और फिर कोई भी डिजाइन बना सकते हैं यह बहुत ही सिंपल और इजी डिजाइन है और यह देखने में बहुत ही खुबसूरत लग रहा है जैसा कि आप देखी सकते हैं तो प्लेज वीडियो को एंड तक पुरा देखिए वीडियो शुरू करने से पहले आप से मेरी एक चोटी सी रिक्वेस्ट है अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने पर जो बेल आइकन आता है उसे भी प्रेस कर लें ताकि जब भी हम कोई नए वीडियो अप्लोड करें तो उसकी तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं इस तरह से हमें डिजाइन बनाना है तो यहां पर दो क्रॉस बनेगा एक और यह दो अब हम फ्रेम को घुमा लेंगे तो इस तरह से हमें फ्रेम को घुमाना है और यहां से हमें तीर्चा क्रॉस बनाना है इस तरह से एक दो साथ क्रॉस बनाना है तेल चार पाच छे और यह साथ और यह जो साथवा क्रोस है इसके ठीक सामने इधर भी एक क्रोस बनाना है अब यह होने के बाद हम पिंक कलर का उन्सुई में लगा कर लेंगे अब हम फ्रेम को फिर से इस तरह से घुमा लेंगे और सुई को हम यहाँ पे निकालेंगे और यहाँ पे हमें दो क्रोस बनाना है एक दो फिर इसके नीचे ठीक इसके सामने इसी तरह से हमें दो क्रोस बनाना है एक दो हो गया फिर अब यहाँ से हमें बाएं तरफ दो क्रोस बनाना है इस तरह से फिर इसके नीचे दो क्रोस बनेगा इस तरह से फिर यहां पर बनेगा एक, दो अब यहां पर भी बनेगा एक, दो फिर यहां पर बनेगा तो इस तरह से डिजाइन कम्प्लीट हो गया बहुत इजी है और यह देखने में बहुत सुन्दर लग रहा है आई होप यह डिजाइन आपको समझ में आ गया होगा फिर हम सुई को यहां निकालेंगे और यहां पर दो क्रोस बनाएंगे इस तरह से और फिर उपर की तरफ जाएंगे फिर यह वाला भाग बनाएंगे इसी तरह से जितना बरा बनाना चाहिए डिजाइन को उतना बढ़ा सकते हैं तो हमने डिजाइन को बनाकर कंप्लेट कर लिया है आप देख सकते हैं यह कितना खुबशुरत डिजाइन है और बनाने में बिल्कूल इजी डिजाइन है तो यह था हमारा आज का वीडियो मैं उमीद करती हूँ कि आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर आज की ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें अपने फैमले और फ्रेंड के साथ सेयर करें आप वर्ट्सेप पे, फेस्बुक पे, किसी भी सोसल साइट पे हमारे वीडियो को सेयर कर सकते हैं कमेंट करना तो बिलकुल ना भूले क्योंकि जब आप लोग के अच्छे-च्छे कमेंट आते हैं तो मुझे पटकर बहुत खुशी होती है और मैं मोटिवेट होती हूँ वीडियो बनाने के लिए तो प्लेज कमेंट करके मुझे बताए कि आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा मैं फिर मिलूँगी अपने नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई वीडियो देखने के लिए थैंक यू